हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप आई हो पच्छे ही होंगे यह देखिए आज मैं तीन कलर से एक डिजाइन बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा है जो यह देखिए यह मेरे पास दस नंबर का प्रोस्या है और यह तीन कलर की हुलन है इनतीन कलर से मैं एक पैटर्न बनाना शिखाऊंगी जो किसी भी प्रोज़ेक्ट पर डिजाइन अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना लाइक जरूर कर देना जिसे कि जो कोई मेरा चैनल पहली बार देख रहा है वो सब्सक्राइब जरूर कर ले जिसे कि मेरी नौटिफिकेशन मिलती रहे और नई-णई वीडियो में डालते हैं आप तक प बना लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, ठारा, उननिस, बीस ये देखें मैंने बीस चैन बना ली है उसके बार एक, दो, दो चैन मैंने एक्स्टर बनाई हैं दो चैन के बाद हम तीसरी चैन मैं इस तरह से डबल क्रोशिय बनाएंगे ऐसे डबल क्रोशिय बनाया फिर नेक्स्ट वाली चैन मैं फिर से हम एक डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर दो चैन बनाएंगे एक, दो चैन बनाई फिर से दो को छोड़के तीसरी मैं दो चैन छोड़के तीसरी चैन में हम डबल क्रोश या बनाएंगे फिर नेक्स्ट में से नेक्स्ट डबल क्रोश या फिर दो चैन बनानी है फिर दो चैन छोड़के एक दो चैन तीसरी चैन में डबल क्रोश या इस तरह बार बार रिपीट करना सेंड्स फर्स्ट रोव में हम इसी तरह बना के कम्प्लीट करेंगे, फिर से दो चैन, तीसरे चैन में डबल क्रोशिया, इस तरह है, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर दीसरी चैन में डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया, इस तरह फिर्स्ट रोव में देखिए, इस तरह हमने बनाया, अब देखिए, सेकिन कलर यहां से हम सेकिन कलर लगाएंगे, मैं औरेंज कलर लगा रही हूं, यह देखे इस तरह से हम सेकिंड कलर जोड़ेंगे यहाँ पर फिर यहाँ पर एक दो तीन चार चार चैन बनाएंगे फ्रेंड्स फिर पल्टेंगे अब देखिए यह इसमें उपर नहीं बनाना इसके नीचे से बनाना है यह जो हमने चैन दो छोड़ी थी के नीचे से हम यहाँ से डबल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह से एक दो इस तरह से यहाँ पर डबल क्रोश्या बनाएंगे फिर दो चैन बनाएंगे फिर नीचे से नीचे से एक डबल क्रोश्या बनाएंगे एक दो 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 डबल क्रोश्या फिर दो चैन फिर इसमें नीचे से यह देखिए यहां से बनाना है हमको इस तरह से यह देखिए ऐसे बनके आएगा हमारा फिर से देखिए दो चैन फिर दो डबल क्रोशिया नीचे थोड़ी से दिक्तत होती है उसके बाद तो फिर अच्छे से बनता हुआ चला जाता है फिर से हम दो चैन बनाएंगे यह लास्ट में हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे जिससे के हमारा सही है इस तरह से फिर देखिए एक दो तीन चैन बनाएंगे तीन चैन बनाने के बाद यह देखिए यहाँ पर हम फिर तीसरा कलर लगाएंगे यहाँ पर हम तीसरा कलर एड़ करेंगे यह देखिए यह मैं ग्रीन कलर एड़ कर रही हूँ इस तरह से यह ऐसे मैं तीसरा कलर लगाऊंगे फिर दुबारा से ये चैन बनाएंगे यहाँ पर एक दो तीन चैन बनाएंगे यहाँ पर और ये जो इक्रीम कलर का है इसमें से हम यहाँ से डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से एक डबल क्रोशे बनाएंगे सेकिंड वाले में फिर दूसरे डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से शेकिंड में दूसरे डबल क्रोशे बनाएंगे फिर से दो चैन बनाएंगे एक दो फिर यहाँ पर ऐसे एक और डबल क्रोशिय बनाएंगे ऐसे फिर दो चैन बनाएंगे एक दो फिर देखो इसमें एक डबल क्रोशिय सेकिंड वाले में से फिर दूसरे डबल क्रोशिय इस तरह से फिर दो चैन बनाएंगे फिर देखो इसके नीचे से हम यहाँ पर फिर डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर नेक्स्ट वाले में से फिर से डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर दो चैन बनाएंगे फिर देखो यहाँ पर इस तरह डबल प्रोशे बनाएंगे इस तरह से यह हमारा पैटर्न ऐसे बनेगा अब देखिए आगे हम फिर से नीचे हमने क्रीम कलर लगाया था अब फिर हम कलर चेंज करेंगे यह क्रीम कलर लगाएंगे यह देखों यहाँ से फिर यहाँ से ऐसे क्रीम कलर लगा लगे फिर से देखिए फिर दो एक दो तीन चार चार चैन बनाएंगे अब यहाँ पर फिर यह देखिए अब हम फिर इसके नीचे से देखें क्रीम कलर से अब हम फिर से क्रीम कलर से बनाएंगे इस तरह से एक दो दो डबल क्रोशिय बनाएंगे और फिर दो चैन बनाएंगे फिर इस तरह से बार बार रिपीट करेंगे फ्रैंड्स फिर दो चैन बनाएंगे फिर से दो चैन फिर डबल क्रोशिया फिर दो चैन फिर देखें लास्ट में हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बना देंगे जिसे कि हमारा पैटन सही आए यह नीचे से बनाएंगे इस तरह से लास्ट में एक बनाया इस तरह से हमारा पैटन यह बन कर आएगा यह देखो कितना प्यारा पैटन लगना फ्रेंट्स बहुत सुन्दर लगता है बार बार रिपीट करेंगे तो यह देखो कितना सुन्दर बन के आया है को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जाज ज्यादा शेयर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, थैंक यू, बाई बाई